नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये आरबी भोपाल का ऑफिशियल वेबसाइट है। देखिए दोस्तों, अगर आप लोगों का जो एग्ज़ाम है ग्रुप डी का वो कल से शुरू होने वाला है। तो ऐसे में मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ। अगर आप लोग यहाँ गलती कर देंगे तो आप लोगों को एग्ज़ाम से बाहर निकाल दिया जाएगा, आप लोग को एंट्री मिलेगा ही नहीं। क्योंकि वो इसलिए होगा क्योंकि आप लोग को मालूम होगा, बहुत सारे लोग को नहीं भी मालूम हो सकता है कि आधार कार्ड बायोमेट्रिक जो है आपको शुरू किया जाएगा। एनटीपीसी के सीबीटी टू से ये नियम स्टार्ट हुआ था और आगे जितना भी रेलवे का एग्ज़ाम होगा सब में ये नियम लागू होगा। लगभग सभी गवर्नमेंट एग्ज़ाम में ये नियम लागू हो रहा है कि आधार कार्ड बायोमेट्रिक कराया जाता है। ऐसे में अगर आप लोग ये सोचते हैं कि मैं कोई दूसरा आईडी प्रूफ, पैन कार्ड ले जाऊं, वोटर आई कार्ड ले जाऊं का तो मेरा काम बन जाएगा, ठीक है दोस्तों, आप जो आईडी प्रूफ आपको ले जाना है वो ले जाओ, लेकिन साथ में आधार कार्ड आपको ले ही जाना है। आपको जो भी घर में ओरिजिनल आधार कार्ड हो वो आपको लेकर के जाना है। आपको वहाँ पे आधार नंबर डाला जाएगा और आपका फिंगरप्रिंट लगा करके आपका आधार बायोमेट्रिक होगा। अगर आपका वो क्लियर हो जाता है तभी आपको एग्ज़ाम हॉल में एंट्री मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। ऐसे में क्या होता है कि अगर आप लोगों का आधार कार्ड का बायोमेट्रिक लॉक है, बहुत सारे लोगों का आधार कार्ड का जो बायोमेट्रिक होता है वो लॉक रहता है, तो ऐसे लोगों को परेशानी झेलना पड़ता है। तकरीबन एक घंटा उसको इंतज़ार करना पड़ता है, उसके बाद एंट्री मिलता है। तो आप लोग एग्ज़ाम देने से पहले साइबर कैफ़े में ये पता कर ले कि मेरा आधार कार्ड का जो बायोमेट्रिक है वो लॉक है या अनलॉक है। यदि लॉक है तो आपको अनलॉक करा ले, करीब पचास रुपये आपको साइबर कैफ़े में मिलेगा और आपके आधार कार्ड के बायोमेट्रिक को अनलॉक करके दे देगा। दूसरा पॉइंट कि आप लोग आधार कार्ड लेकर ही जाए और ओरिजिनल आधार कार्ड लेकर के जाए, साथ में एक एक्स्ट्रा आईडी प्रूफ भी ले जा सकते हैं। इन बातों का आप ध्यान रखें ही। और एक और भी बात ध्यान रखने का ज़रूरी है कि आप अपने दोनों थंब को सैनिटाइज कर करके जाए। वहाँ पर में क्या होता है कि अंगूठा पे बहुत सारा डस्ट या फिर पॉल्यूशन के कारण अगर आप कुछ वसा वाला चीज़ खा लेते हैं तो वसा चिपचिपा जो होता है अब थंब पर में लग जाता है, उंगलियों पर में लग जाता है, जिसके कारण फिंगरप्रिंट जो है आपको अच्छे से नहीं जा पाता है और आपका आधार बायोमेट्रिक फेल हो जाता है। इसीलिए हाथ को अच्छे से साबुन से धो करके या फिर सैनिटाइज करके ही सेंटर पर जाए। अगर आप ऐसा काम नहीं करते हैं तो आपको वहाँ से वापस आना पड़ेगा। और ऐसा हुआ भी है, आप लोग अगर YouTube पे सर्च करके देखेंगे तो एनटीपीसी में ऐसा हुआ भी है कि आप लोग को आधार बायोमेट्रिक फेल होने के कारण स्टूडेंट को एग्ज़ाम से निकाल दिया गया है। तो दोस्तों, और आप लोगों के लिए एक और बहुत बड़ा बात है कि आपको डिस्क्रिप्शन में एक Periodic Table का लिंक मिलेगा, वहाँ से अगर मात्र अगर पाँच रुपया अगर आप लोग खर्च करते हैं तो आपको ग्रुप डी पर आधारित Periodic Table का पीडीएफ मिल जाएगा। करीब उस पर में छः सात पेज का पीडीएफ है, मात्र पाँच रुपया दाम है। अगर आप पढ़ लेते हैं तो ग्रुप डी से जो भी क्वेश्चन आएगा Periodic Table से रिलेटेड लगभग सभी आपको बन जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।